Hello friends, mai hu amit kashyap। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से आपको एक एमडीएफ बोर्ड ले लेना है और उसके चारों कोनों को जब आप मार्क कर लेंगे इस तरीके से, तो वहाँ पर आपको एक लाइन बनानी है। और लाइन बनाने का फ़ायदा हमें ये हुआ कि हम यहाँ पर एक सेंटर मिल जाएगा, उससे हम यहाँ पर एक गोला बना लेंगे। और गोला बनाने का फ़ायदा है फ्रेंड्स, क्योंकि हमें ये एमडीएफ बोर्ड गोले के आकार में काटना है, लेकिन आपके ऊपर है कि भाई अगर आप गोले के आकार में काटना चाहते हैं तो गोले के आकार में काट लीजिएगा, और अगर गोले के आकार में नहीं काटना चाहते हैं तो चौकोर रहने दीजिएगा, उस पर गोला बना लीजिएगा और आगे का काम कर लीजिएगा। और ये देखिए मैं यहाँ पर इस तरीके से इसे गोले की डिज़ाइन में काट रहा हूँ। थोड़ा आ, आ, मेरे पास वैसा मैटर नहीं है अभी, नहीं सब कुछ है, पर फिर भी मैं उन लोगों के लिए बनाकर दिखा रहा हूँ जिन लोगों पे मशीन्स नहीं होती हैं, तो वो इस तरीके से भी गोले की डिज़ाइन को कर सकते हैं। और गोले की डिज़ाइन भी ना करें तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि आप चौकोर पे गोला बना लेंगे तो बात बराबर ही रहती है। अब देखिए यहाँ पर इस तरीके से आप घिस लेंगे इसको, और उसके बाद जो है एमडीएफ बोर्ड आपका एकदम गोले के आकार में आ जाएगा। तो ये सारी चीज़ें आप कर लेंगे, मुझे मालूम है, और आप अच्छे तरीके से कर भी लीजिएगा, लेकिन ख़ास ज़रूरी भी नहीं है, पर फिर भी मैंने आप लोगों को अच्छे से दिखाने के लिए यहाँ पर ये कर लिया है मैंने, ठीक है। अब आपको क्या करना है कि इसी पर आपको एक और एक गोला बनाना है, जो कि आप बनाएंगे पाँच सेंटीमीटर का। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, सॉरी पाँच सेंटीमीटर का प्रकाल पे माप लेंगे और जो गोला बनेगा आपका वो बनेगा दस सेंटीमीटर का। अब आपको क्या करना है कि आपको एक और गोला बनाना छोटा, और उसके लिए आपको प्रकाल पर माप लेना पड़ेगा तीन सेंटीमीटर का, और जो गोला बनेगा आपका छः सेंटीमीटर का, ठीक है। अब ये आप इतना कर लेंगे यहाँ पर, तो अब इन पर भी मार्क करनी है कि भैया मैं इतनी दूरी पर एलईडीज़ को लगाना है। तो हमने डेढ़ सेंटीमीटर की जो है दूरी ले ली है प्रकाल पे, और उसकी डेढ़ डेढ़ सेंटीमीटर के चाप मार रहे हैं दूरी के, जिससे हमें एलईडीज़ को यहाँ पर लगाने में मदद मिलेगी। और फिर उसके बाद इस पट्टे में हमें जो है ड्रिल से छेद करने हैं, बस सिंपल इतना ही करना है। उसके बाद यहाँ पर हमें ड्रिल मशीन से छेद करने के बाद यहाँ पर एलईडीज़ लगानी है। एलईडीज़ लगाने के बाद जो हमें करने हैं कनेक्शन। तो कनेक्शन कैसे करने हैं वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पर, लेकिन उससे पहले यहाँ पर हमें करने हैं ड्रिल मशीन से छेद। तो मैं यही बोलूँगा कि ड्रिल मशीन से जब आप छेद कर रहे हैं तो बहुत तमीज़ से और संभल के कीजिएगा, क्योंकि इसमें बहुत ख़तरा रहता है। अगर आप छोटी मशीन यूज़ कर रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर आप बड़ी मशीन यूज़ करते हैं तो आपके लिए दिक्कत हो सकती है। और इस समय जो मैं ड्रिल मशीन से छेद कर रहा हूँ ये बड़ी वाली मशीन है, हाथ वाली, तो उससे थोड़ी दिक्कत होती है मेरे को, लेकिन अंदाज़ जब आप काम करते रहते हैं तो लग जाता है। अब देखिए यहाँ पर हमने दो गोले बनाए हैं इस तरीके से, एक हम लगाएंगे ऊपर की तरफ और एक लगाएंगे हम नीचे की तरफ। अब देखिए यहाँ पर हमें लगानी है एलईडीज़, तो मैं आपको एलईडीज़ लगा कर दिखा देता हूँ। और मैं आपको बता दूं कि जो एलईडीज़ को आपको लगाना है तो प्लस वाला पॉइंट जो है आपको ऊपर की तरफ लगाना है, और जो माइनस वाला पॉइंट है वो आपको अंदर यानी कि नीचे की तरफ लगाना है। और इन सभी एलईडीज़ के आपको प्लस को कॉमन कर देना है, ठीक है, और माइनस को छोड़ देंगे, क्योंकि यहाँ पर जो हम माइनस के कनेक्शन करेंगे वो रेड ग्रीन ब्लू वाले सीक्वेंस में करने वाले हैं।
अब देखिए यहाँ पर इन वायर्स को कॉमन करने के लिए मैंने ट्रांसफार्मर का जो वायर होता है, ख़राब ट्रांसफार्मर के जो वायर होते हैं उसमें से निकल जाता है ये वाला वायर, तो वो वायर यहाँ पर मैंने यूज़ किया है। और इससे मैं सभी एलईडीज़ के जो प्लस का जो वायर है उसे कॉमन कर दूँगा यहाँ पर, आ, क्योंकि कॉमन करना ही यहाँ पर ज़रूरी है, क्योंकि जो हम I R sensor use कर रहे हैं वो मार्केट वाला यूज़ कर रहे हैं और उसमें जो है प्लस का कॉमन करवाना पड़ता है और वो कहता भी है I R sensor के प्लस का कॉमन करो, तो इसलिए हम वहाँ पर करते हैं। ठीक है, अगर आप मैंने जो बनाया है I R sensor, जो अभी कुछ दिन पहले ही मैंने हाल ही में वीडियो डाल रखी है, अगर आप उसे बनाते हैं तो उसमें नेगेटिव को यहाँ पर कॉमन करना पड़ता है। अब देखिए यहाँ पर हमने सभी प्लस को आपस में जोड़ दिया है, सभी प्लस कॉमन वायर्स को आपस में जोड़ दिया है, दूसरी लाइन का भी और पहली लाइन का भी, तो आप इस तरीके से जोड़ देंगे। अब यहाँ पर जो हमें कनेक्शन करने हैं वो करने हैं भैया हमें रेड ग्रीन ब्लू के कनेक्शंस, और बाकी सब तो कनेक्शन हो चुके हैं यहाँ पर। अब देखिए तो यहाँ पर हम ले लेंगे रेड, रेड वायर ले लेंगे और रेड वायर को इस तरीके से पकड़ लेंगे। अब क्या करेंगे, रेड वायर को कनेक्ट कर देंगे, उसके बाद लेंगे यहाँ पर ग्रीन वायर, तो ग्रीन वायर को कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर लेंगे ब्लू वायर और यहाँ पर ब्लू वायर को कनेक्ट हम कर देंगे इस तरीके से। अब यही सीक्वेंस आपका चलता रहेगा, या फिर आप यहाँ पर वन टू थ्री भी ले सकते हैं। अगर आप वन टू थ्री करते हैं तो भी सही रहेगा, वन टू थ्री फिर वन आ जाएगा, वन टू थ्री फिर वन आ जाएगा, ऐसे लेंगे आप यहाँ पर। और अगर यहाँ पर आप ऐसे नहीं ले रहे हैं तो आप red green blue, red green blue भी ले सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से आपको यहाँ पर सीक्वेंस बना लेना है। और आप बता दीजिएगा कमेंट करके कि भैया अगर आपको सर्किट डायग्राम चाहिए तो मैं कोशिश करूँगा इसका भी सर्किट डायग्राम आपको बना करके दे दूँ, लेकिन इसका सर्किट डायग्राम बनाने की मुझे लगता नहीं ज़रूरत पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पर आपको जो आपकी बीच में एलईडीज़ लगाई हुई है ना, यहाँ पर आपको हमें एक गोला करना पड़ेगा। भाई क्यों? क्योंकि यहाँ से हमें एक वायर को दूसरी जगह पर निकालना है। देखिए यहाँ से इस तरीके से चारों वायर्स हैं, ये हमें इस जो गोले पे हम ऊपर वाली एलईडीज़ भी चलेगी और नीचे वाली एलईडी भी चलेगी, तो इसलिए हमें यहाँ पर किया है ये काम। अब देखिए ये जो हमारा glue stick है उसमें हमें ड्रिल मशीन से छेद कर लेना है इस तरीके से, और उतना ही करना है जितनी की हमारी एलईडी बड़ी है, यानी कि एलईडी जो है आराम से इसमें चली जाए और जो ज़्यादा गैप भी ना बचे और हमारा जो काम है वो अच्छे से हो जाए। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देख लेनी है। अब देखिए आपको इस तरीके से glue stick को लगा देना है, जैसे मैंने यहाँ पर आपको लगा कर दिखा दिया है। अब देखिए यहाँ पर इस पर लगाना है आपको टेप, क्योंकि ये चारों वायर हैं फैलेंगे, उससे अच्छा यहाँ पर हम एक जगह पर इकट्ठा कर देंगे और इन पर जो है टेप लगा देंगे। और अब यहाँ पर टेप जब आप लगा देंगे तो आपने पहले से ही होल कर रखा है पट्टे में, तो वहाँ से जो है वायर ऊपर की तरफ निकल जाएगा। तो आपको क्या करना है, जो प्लस का वायर है प्लस पर लगा देना है, और जो रेड ग्रीन ब्लू है तो उन्हें रेड ग्रीन ब्लू वायर्स पे लगा देने हैं। तो यहाँ पर जो कनेक्शन जो है सिंपल हो जाते हैं इस तरीके से। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो कनेक्शन करने हैं वो आपको मैं बता देता हूँ किस तरीके से करने हैं। तो जो ब्लैक वाला पॉइंट है वो आपको इस तरीके से ब्लैक पे जोड़ देना है, क्योंकि ये हमने पहले ही कॉमन वायर जो है कर दिया है। अब जो रेड वायर है उसको रेड पर लगा देंगे आप इस तरीके से, ऐसे मैं आपको यहाँ पर लगा कर दिखा रहा हूँ। अब आप क्या करेंगे कि जो आपका ग्रीन वायर है उसको आप सेम टू सेम इस तरीके से लगा देंगे जैसे मैंने आपको यहाँ पर लगा कर दिखाया है।
और फिर ब्लू को ब्लू पर इस तरीके से लगा देंगे, जैसे मैंने यहाँ पर आपको लगा के दिखाया है। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पर एक और बात बता दूँ, ये हम जो कनेक्शन कर रहे हैं ये कर रहे हैं इस पट्टे से दूसरे वाले पट्टे तक के कनेक्शन। अब यहाँ पर हमें कनेक्शन करने हैं I R sensor के कनेक्शन। तो I R sensor के कनेक्शन करने तो I R sensor हमने ले लिया है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर जो प्लस का जो कॉमन वायर है, जो हमने पहले ही बोला था ट्रांसफार्मर के वायर से हमने कॉमन वायर किए हैं, तो उस वाली लाइन पर हमने यहाँ पर इस तरीके से ब्लैक वाले वायर को यहाँ पर लगा दिया है। अब क्या करेंगे, रेड को रेड पे जोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर जो हमारा ग्रीन पॉइंट होगा, ग्रीन को ग्रीन पे जोड़ देंगे इस तरीके से। और उसके बाद यहाँ पर हम लगाएंगे ब्लू का कनेक्शन। तो ब्लू को भी सेम टू सेम जैसे मैं आपको कनेक्शन करके दिखा रहा हूँ, सेम टू सेम इस तरीके से लगा देंगे। अब इन कनेक्शन को करने के बाद यहाँ पर आपको करने हैं भैया, आपको glue stick को लगाना है एलईडीज़ पर। तो ये देखिए एकदम फिक्स एलईडीज़ पर लग गई हैं ये। उतनी ही आपको glue stick में छेद करने हैं जितनी कि आपकी एलईडीज़ पर ये लग जाए, ठीक है। तो एक एलईडी ले लीजिएगा, जब आप छेद करें तो उसमें लगा कर देख लीजिएगा कि आपकी जो एलईडी है वो अच्छे से जा रही है या नहीं जा रही है। तो आप उस तरीके से कनेक्शन कर सकते हैं, मतलब उसमें glue stick में छेद कर सकते हैं। अब ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से बहुत ही सिंपल वे में आप एलईडीज़ को, एलईडीज़ में glue stick को इस तरीके से लगा देंगे, जैसे मैंने आपको लगा कर दिखाया है। बहुत ही ईजी है ये, और आप इस तरीके से आप जब लगा लेंगे तो बहुत ही आराम से ये लगा भी लेंगे। अब ये देखिए ये आपका दो तीन तरीके से काम कर जाती है लाइट, यानी कि आपकी ये घर में लाइट लैंप, नाइट लैंप भी बन जाती है, ठीक है। और अगर आप चाहें तो इसमें रेड ग्रीन ब्लू एलईडीज़ ना लगाकर भी आप यहाँ पर वाइट एलईडी लगा लेंगे तो यहाँ पर आपको वाइट जो है रोशनी मिलने वाली है। तो आप पढ़ाई भी कर सकते हैं और नाइट लैंप भी इसका बना सकते हैं, तो वो भी काफ़ी अच्छा है। और अगर आपको कलर्स में लगाना है तो आप कलर्स में भी लगा सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत अच्छी बात है। और कलर्स तो आप देख ही रहे हैं यहाँ पर जो कि डिज़ाइन कितना अच्छा है। और अगर आप मार्केट वाला जो I R sensor लेते तो उसका फ़ायदा ये होता है फ्रेंड्स कि उसको आप, उसमें आपको बहुत सारे फ़िल्टर्स जो है मिल जाते हैं। जैसे कि यहाँ पर एप्लीकेशन जो है मेरे पास है, और इससे आपको फ़ायदा ये है कि आपको यहाँ पर बहुत सारे फ़िल्टर मिल जाते हैं मार्केट वाले I R sensor के। जबकि अगर हमने जो आपको I R sensor बनाकर दिखा दिया है उसमें इतने सारे फ़िल्टर्स आपको नहीं मिलने वाले हैं, क्योंकि वो उसमें जो हम ट्रांजिस्टर और कैपेसिटर यूज़ कर सकते हैं तो उसमें क्या है डायरेक्ट पावर कट आउट होता है, कब कैपेसिटर जो चार्ज होता है फिर ऑफ होता है, चार्ज होता है, तो ये एक सीक्वेंस बनता है और उसी तरीके से हमारी जो एलईडीज़ काम करती है। लेकिन इसमें क्या है कि इसमें भी कैपेसिटर लगे हुए हैं, इसमें भी जो है अंदर मॉसफेट लगे हुए हैं, तो उसमें क्या होता है ये आई आई सी जो है ना वो मॉनिटर करती है इन सभी को, तो इसका थोड़ा अलग प्रोसेस होता है, उसका थोड़ा अलग प्रोसेस होता है, तो ये सारी चीज़ें। लेकिन वो जो I R sensor है इससे सस्ता है, जो मैंने आपको बना कर दिया, वीडियो भी पड़ी हुई है, तो आप ज़रूर से देख लीजिएगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि ये वाला चलेगा आपका बारह वोल्ट पर, और जो मैंने आपको बना कर दिया वो चलेगा फाइव वोल्ट पर, तो वो आपके लिए ज़्यादा बेटर है, क्योंकि आप अगर छोटा भी बनाते हैं तो छोटा भी जो है यहाँ पर चार पाँच एल ई डी लगा करके glue stick चार पाँच लगा लेते हैं तो वो भी आपका बहुत अच्छे से काम कर जाएगा और नाइट लैम्प भी बन जाएगी और नाइट इमरजेंसी लाइट भी बन जाएगी। तो ये आपके ऊपर है कि भाई आप किस तरीके से यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर इस लाइट की बहुत सारी डिज़ाइन है फ्रेंड्स, अगर आप जैसे चाहें वैसे यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं।
अगर आप मुझे कमेंट करके बताएंगे कि हाँ video अच्छा लगा है, आप और अच्छी वीडियोस मतलब बनाकर डाल दीजिए, तो मैं आपके लिए ज़रूर से वीडियोस लेकर आऊँगा। और video में बहुत मेहनत कर दी है इस बार, तो मैं आपसे यही चाहूँगा कि video आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, लाइक कर दें, कमेंट कर दें। तो मिलते हैं इसी तरीके की और वीडियो के साथ। Have a nice day, bye bye friends.